नमस्ते जी, कैसे हो आप सब? आई होप आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं nalanda university की। nalanda university की स्थापना चौथी शताब्दी में कुमार गुप्त के द्वारा की गई और जो गुप्त काल है उसको इंडियन हिस्ट्री की गोल्डन एज भी कहा जाता है। यह वर्ल्ड की पहली ऐसी यूनिवर्सिटी थी जहां पर कि स्टूडेंट और टीचर एक साथ रहकर ज्ञान प्राप्त करते थे और nalanda university को वर्ल्ड का, का नॉलेज और मेडिटेशन सेंटर भी कहा जाता था। इस यूनिवर्सिटी में जितनी भी एजुकेशन होती थी, यानी कि जितनी भी शिक्षा प्रोवाइड की कराई जाती थी वो मुफ्त होती थी और इसको कम्प्लीटली राजा के द्वारा फंड किया जाता था। और विश्वविख्यात आर्यभट्ट जिन्होंने कि जीरो की खोज की थी वो भी इस यूनिवर्सिटी के प्रमुख रह चुके हैं। यहाँ पर करीब 108 विषयों पर रिसर्च होती थी और यहाँ पर जितनी भी रिसर्च होती थी उन सभी को रिटर्न में मनुस्क्रिप्ट में लिखा जाता था और यहाँ की जो लाइब्रेरी थी 9 मंजिला उसमें स्टोर किया जाता था। और यहाँ के जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होता था वो भी काफ़ी टफ होता था और उसी को क्रैक करके पूरे विश्व में से कहीं से भी स्टूडेंट और टीचर यहाँ पर आकर पढ़ या पढ़ा सकते थे और यहाँ पर विद्यार्थियों को पूरे वर्ल्ड के नॉलेज के साथ जोड़ा जाता था। यहाँ की लाइब्रेरी में करीब 90 लाख पुस्तकें थी जिनको कि जला दिया गया Bakhtiar khilji के द्वारा, जिसकी कि बारहवीं शताब्दी के एक कवि मिन्हाज सिराज ने अपनी अपनी बुक तबाकत ए नसीरत में भी जिसका कि जिक्र किया हुआ है। और इस लाइब्रेरी को जलने में छः महीने का टाइम लग गया। अगर ये नॉर्मल पेज की बुक होती तो इसको जलने में दस पंद्रह घंटे में इतनी सारी बुक्स जितनी भी होती वो सब कुछ जल जाती, लेकिन वो जो थी वो मनुस्क्रिप्ट में थी और मनुस्क्रिप्ट जो थी वो पेड़ की छाल छाल से बनी होती थी और उसको जलने में इतना टाइम लग गया। कई बार इस यूनिवर्सिटी को करने की कोशिश की गई, लेकिन बारह सौ तिरानवे में जब Bakhtiar khilji ने इसके ऊपर आक्रमण किया तो उसने यहाँ कई सारे टीचर्स और स्टूडेंट्स को उसने जिंदा जला दिया और यहाँ की जो भी यूनिवर्सिटी का एरिया था उसको आग के हवाले कर दिया और उसने सब कुछ जला दिया। Bakhtiar khilji बारह सौ तिरानवे ईस्वी में भारत आया और जब वह भारत आया तो उसके पास करने के लिए कुछ ज़्यादा नहीं था, तो उसने आसपास के जो इलाके थे वहाँ पर आक्रमण करना शुरू कर दिया और वहाँ पर अपने झंडे गाड़ने शुरू कर दिए, मतलब कि लोगों को डराना शुरू कर दिया, अपनी इन्वेड शुरू कर दी। तो इसी बीच में वह बहुत ही ज़्यादा बीमार हो गया और उसके साथ जो डॉक्टर आए हुए थे, हकीम उसके साथ आए थे, वो भी उसका इलाज नहीं कर पा रहे थे और वो ऑलमोस्ट अपनी लास्ट स्टेज पे ही होता है। तब उसे पता चलता है nalanda university के आयुर्वेद प्रमुख आचार्य राहुल श्रीभद्र का, तो उसने उन्हें बुलाया अपना इलाज करने के लिए। जब आचार्य उसके पास आए तो उसने उनको यह चैलेंज कर दिया कि वह वह उससे इलाज तो कराएंगे लेकिन उसकी दी हुई कुछ भी दवाई नहीं खाएंगे। तो इस पर राहुल श्रीभद्र ने थोड़ा सा टाइम लिया और उसके बाद उसको एक कुरान पढ़ने के लिए दे दी। और खिलजी ने जब वो कुरान पढ़ना शुरू किया तो थोड़े ही समय के बाद वो ठीक होने लगा और कुछ समय बाद वो बिल्कुल ही ठीक हो गया। तो उसने आश्चर्य होके राहुल श्रीभद्र को वापस बुलाया और उसने पूछा कि आपने ऐसा क्या किया कि जिससे वह ठीक हो गया था। तो उस पर आचार्य ने बताया जो कुरान थी उसके हर एक पेज पर दवाई लगा दी थी और जैसे ही वह पन्ने पे हाथ रखता तो वो दवाई उसके स्किन पे चढ़ जाती और से अपना काम करती। इसी वजह से जो Bakhtiar khilji था उसे शौक लगा कि ये हिंदुस्तानी है, ये इतने ज़्यादा एडवांस हैं अपनी फील्ड में, हर एक फील्ड में। तो उसने इसी वजह से nalanda university पर आक्रमण कर दिया और उसने पूरी यूनिवर्सिटी को तबाह कर दिया। कई सारे स्टूडेंट और बुद्धिस्ट मंक जितने भी थे उनको जिंदा जला दिया और उसने जो वहाँ की लाइब्रेरी थी उसको भी जला दिया, जिसमें कि नब्बे लाख बुक्स भी जला दिया, जिसको कि जलने में छः महीने लग गए। और इसका जिक्र मिनहाज सिराज की बुक तबाकत एंड सीरत में भी इसका जिक्र है। और एक बुक बर्निंग नाम की एक रस्म होती है जो कि पुराने टाइम में हर इन्वेडर करता था, जिससे कि वो वहाँ की जो कल्चरल एक्टिविटीज़ होती हैं या वहाँ का जो नॉलेज होता है उसको पूरी तरह से कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय कर देते थे और जो फ्यूचर की जनरेशन होती थी उनको अपने इतिहास के बारे में कुछ भी पता नहीं चलता है। तो वह काफ़ी हद तक सक्षम भी रहा करने में, क्योंकि हमें इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था। हमें इसके बारे में तब पता चला जब कि एक चाइनीज़ ट्रैवलर ह्वेनसांग की एक बुक इंग्लिश में ट्रांसलेट हुई 1915 में, तब जाकर हमें यह पता चला कि बिहार की इस जगह में एक यूनिवर्सिटी भी हुआ करती थी जो कि वर्ल्ड पहली यूनिवर्सिटी थी जहां पर कि स्टूडेंट और टीचर्स एक साथ रह के नॉलेज प्राप्त करते थे और जितनी भी रिसर्च वगैरह करते थे वो उनको स्टोर करके लाइब्रेरी में रखते। तो अगर ये नॉलेज आज भी हमारे पास होता तो हमारी जितनी भी रिसर्च है उनमें बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता हमें। लेकिन बहुत ही दुख की बात है कि इस तरह के इंसिडेंट हमारे हिस्ट्री में बहुत ही ज़्यादा हुए और जिनके बारे में कि हमें कुछ भी पता नहीं है। अगर ह्वेनसांग की बुक इनको इंग्लिश में ट्रांसलेट नहीं किया जाता तो हमें शायद आज भी पता नहीं होता कि इस तरह की धरोहर हमने खो दी है एक ऐसे आदमी की वजह से, Bakhtiar khilji की वजह से, जिसने जिसकी की जेलसी थी कि ये लोग इतने एडवांस कैसे हैं और इनकी जो मेडिकल फैसिलिटी है और इनके जो सिविलाइजेशन है वो इतनी अच्छी कैसे है हमसे। सिर्फ इसी वजह से उसने इस यूनिवर्सिटी को डिस्ट्रॉय कर दिया। अभी रिसेंटली ही 2006 में तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने इस यूनिवर्सिटी को दोबारा रेनोवेट या रिस्टोर करने की रिस्टोर करने का प्रस्ताव दिया और जो ओरिजिनल खंडर हैं अभी nalanda university के, वहाँ से करीब 10 या 15 किलोमीटर दूर एक विश्वविद्यालय बनाया हुआ है और उसका नाम nalanda university ही रखा गया है। मैं बस यही कहना चाहता हूँ कि कुछ एक इन्वेडर्स और कुछ लोगों की जेलसी की वजह से हमारे जो देश का इतिहास है वो बहुत ही ज़्यादा बदल चुका है। आई I mean लोगों ने बहुत ही ज़्यादा कोशिश की है हमारे इतिहास को दबाने की, लेकिन कितनी भी कोशिश कोई कर ले कभी भी सच्चाई को छुपा नहीं सकता है। तो at the end of the video मैं बस यही कहना चाहता हूँ कि अपने इतिहास को बिल्कुल भी मत भूलो। और हाँ, इस तरह की अगर वीडियोस आपको देखनी है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग और मिलते हैं ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and have a nice day.